स्वागत है हमारे नए यूट्यूब चैनल में। आइए हम आपको आज दिखाते हैं patiyala salwar ki cutting किस प्रकार करते हैं। इस प्रकार से हम डबल फोल्ड इसको कर लेंगे और फिर इसको हम फोल्ड कर लेंगे इस हिसाब से। ये हमारे चार पल्ले हो जाएंगे। इसको अच्छी तरीके से बिछा लेंगे। इस हिसाब से हम फोल्ड कर लेंगे। ये हम सामने के पल्ला इधर साइड के निकालेंगे, दो दोनों तरफ के। इसको हम लमसम साढ़े आठ इंच हमें रखना है। इसको साढ़े आठ रखना है। इस हिसाब से बराबर कर लें। ये हमारा साढ़े आठ हो चुका है। अब इसको हम कट कर लेंगे। अब ये हमारे पल्ले कट चुके हैं। अब इसको हम इस हिसाब से खोल लेंगे और खोलने के बाद में इसको अच्छी तरीके से अपनी तरफ किनारे रख लेंगे। और हमारी सलवार जितनी लंबी हो इसको हम छः इंच बाहर निकाल देंगे। छः इंच फीता हम बाहर निकाल करके हमारी चालीस लंबाई है सलवार की, इसमें चालीस लंबाई ये हमारी है, तो इसको हम चवालीस इंच काट लेंगे, चवालीस पैंतालीस इंच, क्योंकि इसमें हम मोहरी के लिए दबाव अपना ले लेंगे। ये हमारा दोनों पल्ला साइड के हो गए। अब हम जो हमारा इसमें मका बचा हुआ है उसमें हम बेल्ट निकालेंगे। इस हिसाब से हम इसको फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद में हम इसकी लंबाई देखेंगे, बाईस इंची हमारा आ रहा है। इसको बाईस इंच ही बेल्ट हम रखेंगे। अपन अगर बढ़ाना चाहे तो थोड़ा टुकड़ा बढ़ा सकते हैं। इस हिसाब से हम साढ़े चार इसको रख लेंगे, साढ़े चार यानी नौ, साढ़े चार इंची इस प्रकार से रख लेंगे। और इसको हम इस हिसाब से नाप लेंगे, साढ़े चार हमारा हो चुका है। ये हमारा भी नौ इंच है, इधर भी हम निकाल सकते हैं। फ़िलहाल हम उधर किनारे की तरफ निकालेंगे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि बेल्ट में नीचे जब सिलाई लगती है तो इसके लिए किनारी हमारी बहुत ज़रूरी है। ये हमारी बेल्ट हो चुकी है। अब हम कली काटेंगे इसकी। अब हम इस प्रकार से इसको बिछा लेंगे। ये डबल पल्ला हमारा है। इस हिसाब से इसको हम बराबर कर लेंगे अच्छी तरीके से, और हम फिर छः इंच बाहर निकाल देंगे फीता। यहाँ से लंबाई हमारी चालीस इंच थी तो इसको हम अड़तीस इंच पे निशान लगा लेंगे। चालीस इंच हमारी लंबाई थी तो छः इंच हमने बाहर निकाल करके, क्योंकि इसमें बेल्ट लगेगी, छः इंच ही हमारी बेल्ट आ जाएगी, तो इसको हम अड़तीस इंच पे निशान लगा लेंगे। अड़तीस इंच लगाने के बाद में अब थोड़ा हम अपनी तरफ पल्ला कर लेंगे, क्योंकि दिख नहीं रहा है इधर। अब इसकी हम लटक नौ इंच इस हिसाब से गिरा लेंगे। ये हमारी लटक हो जाएगी। और इसके बाद में हम इसको क्रॉस कर लेंगे। जो हमने अड़तीस इंच का निशान लगाया हुआ था इस हिसाब से क्रॉस कर लेंगे और फिर इसको हम इधर कर लेंगे। इधर करने के बाद में हम अड़तीस इंच पे इस हिसाब से मार्किंग कर लेंगे और इसको हम अब कट कर लेंगे। इसी मार्किंग पे हमें कट करना है। ये हमारा पल्ला कट हो जाएगा और इसी प्रकार से हम दूसरा पल्ला भी कट कर कर हम आपको बता रहे हैं। ये जो बचा हुआ हमारा है कपड़ा, इस हिसाब से इसको हम बिछा लेंगे। और बिछाने के बाद में जो हमने पहले कली काटी हुई थी उसको इसी प्रकार से हम इस पर रख लेंगे और रखने के बाद में हम इसी पर हम कटिंग कर देंगे। अब हम हम आपको बता देते हैं, ये कपड़ा जो है हमारा ढाई मीटर से थोड़ा ज़्यादा था, इसीलिए वो कपड़ा हमारा इतना बच गया, क्योंकि ढाई मीटर में पटियाला अच्छी तरीके से निकल आता है। इसमें लमसम चालीस चालीस या पचास के बीच में प्लेटें हमारी पड़ेंगी। इसी प्रकार से आप patiyala salwar ki cutting अच्छे तरीके से कर सकते हैं। ये हमारा patiyala salwar ki cutting हो चुकी है। अब इसको हम आपको सिलने के बारे में भी बताएंगे।